Hi friends, welcome to Ankesh tech talks. और आज मैं जिस earphone का review करने जा रहा हूँ उसका नाम है Flipkart smart buy in ear music pods with mic. ये Flipkart की नई सीरीज़ है ईयरफोन्स की। मैं देख रहा हूँ कि इसके ईयरफोन्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं और इसका नाम म्यूज़िक पॉड इसलिए क्योंकि इसका design बिल्कुल iphone के ईयरफोन्स की तरह मिलता जुलता है। तो मैं आपको तुरंत से दिखाने वाला हूँ ये कैसा है, इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो आपके साथ एक पाउच मिलता है जिससे जिससे आप इसको सेफ रख सकते हैं। अगर आप पाउच को खोलें और इसे बाहर निकालें तो मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा, पूरे एंड टू एंड, इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, वायर कैसी है और ये किस कैपेबल है। अगर आप इसके मॉडल नंबर में जाएँ तो इसका मॉडल नंबर आपको मिल जाएगा आगे E double three M V P और ये इन ईयर हेड हेडफोन है। तो सबसे आखिरी से शुरू करते हैं इसकी three point five M M jack की। तो three point five M M jack के जगह Flipkart में मेंशन किया हुआ है आपको कि ये ब्रेक प्रूफ प्लग्स है। मैं देख पा रहा हूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, मुझे लगता नहीं है कि ये ब्रेक होगा क्योंकि आप देख सकते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और अगर आप देखें तो एक डिमेरिट है क्योंकि ये गोल्ड प्लेटेड नहीं है, पर ठीक है क्योंकि जिस रेंज में अगर ये चीज़ लॉन्च लॉन्च हुआ है तो उस रेंज में ये बहुत ही अच्छा है। अगर आप वायर की बात करें तो वायर बहुत ही अच्छी है। मैं देख पा रहा हूँ कि अगर आप इसे खींचेंगे भी तो भी वे ब्रेक नहीं होगा। ये अच्छे अच्छा क्वालिटी है वायर का। और यहाँ पे आपको Flipkart smart buy की लोगो मिल जाएगी। तो चलिए थोड़ा आगे आते हैं। अगर आगे आ जाएं तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक माइक्रोफोन। माइक्रोफोन में एक बटन है जिससे आप फ़ोन उठा सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और फ़ोन कट कर सकते हैं। और एक ख़ास चीज़ जो इसने कॉपी की हुई है एप्पल की, लेकिन ये एक दूसरे टाइप से है क्योंकि एप्पल की ईयरफोन्स में अक्सर आपको वॉल्यूम अप और डाउन का बटन मिलता है, पर यहाँ पे आपको वॉल्यूम स्लाइडर मिला जो काफ़ी अच्छा है। अगर आप देखें तो अगर आप पॉकेट में भी फ़ोन रखे हुए हैं तो गाना और म्यूज़िक अगर आपको लाउड वॉल्यूम करना है या लो करना है तो आप इसे डायरेक्टली कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा फीचर मैंने देख रहा हुआ है। और Flipkart में अगर आप रिव्यूज़ की बात करें तो भी काफ़ी लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे रिव्यूज़ दिए हैं इसे। मतलब जनरली सारे लोगों ने फाइव और फोर ही review दिया हुआ है इसे। ये बहुत अच्छे earphone है। और अगर आप पीछे देखें तो यहाँ पे इसके एक लोगो बनी हुई है जिसमें लिखा है Flipkart smart buy. और ये इसकी बिल्ड क्वालिटी उतनी अच्छी तो लग नहीं रही क्योंकि जैसा ड्यूरेबल और ये iphone में दिखता है वैसी तो नहीं, पर फिर भी इस प्राइस रेंज में बहुत अच्छा है। मगर आप देखें तो ये बटन यहाँ पे प्रेस होता है और फिर ये और अगर आप इसके ईयरपॉड्स की बात करें तो ये एप्पल के earphone का बिल्कुल कॉपी है और अगर एप्पल के earphone से बहुत फैसिनेटेड है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अक्सर अगर बाकी ईयरफोन्स में किसी किसी लोगों का प्रॉब्लम होता है, जैसे किसी किसी लोगों के ईयर्स पेन करते हैं, और एप्पल के earphone से ऐसा design किया हुआ है जिसके कारण ईयर पेन नहीं होते हैं अक्सर, अगर ज़्यादा वॉल्यूम में भी आप सुने तो। तो ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है। और अगर आप यहाँ देखें तो इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लग रही है, क्योंकि मुझे लगता नहीं है जल्दी ब्रेक होगा यहाँ से। और अब देखें तो इसमें कन्वेंशन दिया हुआ है लेफ्ट और राइट की, बहुत अच्छी लग रही है। और अगर आप इसके वेबसाइट में देखें तो इसमें लिखा हुआ है कुछ power save neo dynamic magnet. इसमें कुछ ऐसा मैग्नेट है जिससे पावर बहुत ही सेव होती है और फ़ोन के बैटरी बहुत ही कम जाती है अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो, ठीक है। और अगर आप ठीक है और नीचे आ जाएँ तो अगर बिल एक बात और मैं आपको बताना भूल गया, क्योंकि इसकी जो माइक की अगर आप माइक का ये देखें कि कितनी दूर से माइक कैच कर पाती है आवाज़, तो ये बहुत अच्छी है, क्योंकि अगर माइक नीचे भी है और अगर आप फेस ऊपर करके ये बात करें तो माइक की क्वालिटी अच्छी है और माइक में आवाज़ जा रही है। पर फिर भी मैं चाहता था कि अगर इसकी माइक और ये वॉल्यूम अगर यहाँ पे होता, थोड़ा सा छोटा होता, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा लगता है और दूर से लगता नहीं है ये अच्छा उतना देखने में, लेकिन फिर भी ठीक है जिस प्राइस रेंज में ये दे रहे हैं, क्योंकि इसका प्राइस है सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन और इतनी अच्छी क्वालिटी मुझे नहीं लगती कि फोर नाइन्टी नाइन में और कहीं आपको मिलेगी, क्योंकि मुझे लगता है कि smart Flipkart की एक नई सीरीज़ है जिसके कारण इन्होंने अच्छे अच्छे मॉडल्स बनाना शुरू किए हुए हैं। और अगर आप इसके वायर की बात करें तो ये टैंगल फ्री वायर है और फ्लैट केबल है, मतलब अगर आप इसको कहीं भी अगर इसको आप घुमा फिरा के रख दिए हैं कहीं पे भी तो भी ये आपको अनटैंगल नहीं होगा, या आप इसको तुरंत ईजिली वे में खोल सकते हैं। जैसे एक पुराने नोकिया के ईयरफोन्स थे जिसे आपको अनटैंगल करने में ही कुछ पाँच मिनट लगते थे, तो वो इसका केस नहीं है। और इसकी अगर अगर आप इसके पूरे वेट की बात करें तो बहुत हल्की है ये, मतलब अगर आप हाथ में रखेंगे तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपने earphone रखा हुआ हाथ में, इतनी हल्की है। तो इसके आपको वेबसाइट में भी डिस्क्रिप्शन है कि ये फेदर वेट स्ट्रक्चर है, क्योंकि मुझे लगता ही नहीं इसमें कोई वेट है। जब मुझे मिला तो भी मुझे लग नहीं रहा था इसका कोई वेट है। तो आज के ये वीडियो में इतना ही दोस्तों, और मैं इसकी कुछ दिन और इसे यूज़ करके आपको फिर से वीडियो भेजूँगा। जैसे मान लीजिए दस दिन यूज़ करके इसकी क्या मेरिट्स है, क्या डिमेरिट्स है, सब कुछ सारे कुछ इन डिटेल्स फिर से। और अगर कोई नया ईयरफोन्स अगर Flipkart smart buy निकाल रहा है या कोई भी अगर नया इस रेंज में, तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मेरा नया चैनल है और मुझे इसे आगे लेकर जाना है। प्लीज़ दोस्तों, I would appreciate your help, आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद, thank you.